हेल्थ संबंधी जानकारी आपको मिलती रहे, इसलिए ज़रूरी है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएँ।
आज के वीडियो में बात करते हैं chehre ke daag dhabbe झाइयों को कैसे दूर हटाया जाए और कौन से होम और होम्योपैथिक मेथड हो सकते हैं चेहरे के दाग और धब्बे को हटाने के लिए। तो घरेलू उपाय के साथ साथ होम्योपैथिक दवाइयाँ भी हैं जो कि आपके चेहरे के दाग धब्बे झाइयों को निश्चित हटाएंगे। तो पहला घरेलू उपाय है जायफल को कच्चे दूध में घिसकर इसमें 10 काली मिर्च मिलाकर पीस लें और चेहरे पर लेप करें। दो घंटे बाद चेहरा धो लें। तो देखिए जो जायफल है और जो काली मिर्च है, इसमें जो स्किन के जो मेलेनिन है उसको कम करने की क्षमता होती है इसमें। तो अगर मेलेनिन कम होगा तो चेहरा अपने आप चमक उठेगा। तो ये जो मेलेनिन को न्यूट्रलाइज करते हैं जायफल और काली मिर्च, तो इसको आप यूज़ करें। और दूसरा घरेलू उपाय क्या है, नींबू में फिटकरी भरकर चेहरे के दाग धब्बे पर रगड़ें, हल्का हल्का मसाज करें, दाग धब्बे हल्के होकर ख़त्म हो जाएंगे, त्वचा में निखार आ जाएगा। तो देखिए जो स्किन है उस पर सिट्रिक एसिड का यूज होने से जो भी दाग धब्बे और वातावरण के प्रदूषण के कारण जो निशान पड़ गए हैं वो सब ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि नींबू में सिट्रिक एसिड है और फिटकरी में साल्ट है, वो दोनों मिलकर के दाग धब्बे को ख़त्म करेंगे। तीसरे घरेलू उपाय की अगर बात करें तो एक बड़े चम्मच मुल्तानी मिट्टी में तीन बड़े चम्मच संतरे का रस मिलाकर चेहरे पर लगाएं, यह दाग धब्बे को ख़त्म कर देता है। मुल्तानी मिट्टी और संतरे का रस लगाएं तो दाग धब्बे निश्चित खत्म हो जाते हैं इस उपाय से। तो आप इसको घर पे आसानी से कर सकते हैं। और संतरा जो है उसमें भी विटामिन सी के कंपोनेंट्स हैं और मुल्तानी मिट्टी में कई केमिकल्स हैं जो कि स्किन की ब्यूटी को और बढ़ाएंगे। और चौथे घरेलू उपाय की अगर बात करें तो पीसी हल्दी और काले तिल समान मात्रा में मिलाकर पीस लें। इसका नियमित एक चम्मच पानी में पेस्ट बनाकर लगाएं और दो से तीन घंटे बाद चेहरे को धुल लें, या फिर इसको सुबह भी धुल सकते हैं। अगर शाम को आप लगाते हैं तो सुबह इसको धुल लें। तो हल्दी जो टर्मरिक है इसके अंदर के जो केमिकल्स हैं वो स्किन को स्वस्थ बनाएंगे और खूबसूरत बनाएंगे। होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की अगर बात करें तो बारबेरिस एक्वाफोलियम थर्टी आप ले लीजिए। डेली सुबह और शाम दो बूंद या चार गोली जीभ पर रखिए। जीभ पर होम्योपैथिक दवा बहुत अच्छे से काम करती है। तो बारबेरिस एक्वाफोलियम जो भी दाग धब्बे झाइयाँ हैं उसको अंदर से नष्ट करेगा। और बाहर से ख़त्म करने के लिए सिल्क एंड स्टाई क्रीम आता है, चेहरे पर लगाएं, सुबह शाम लगाएं। लगाने से पहले चेहरा अच्छे से धुल लें और उसके बाद फिर चेहरे पर लगाएं इसको, सुबह शाम दोनों टाइम लगाएं। तो इस तरह से जो भी दाग धब्बे झाइयाँ हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। तो आपने पूरा वीडियो देखा तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें ताकि नया अपडेट मिले। Thank you.